नमस्कार दोस्तों, O2 IAS Academy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम कुलदीप सिंह है। हम लोग बात कर रहे हैं HAS Prelims Marks Booster2.0 के बारे में। So this is the day 13 of our journey. हम लोग ज्योग्राफी Environment रिवाइज कर रहे हैं और हम लोग अपने फैकेंड की तरफ पहुंचने वाले हैं। सो, पिछले लेक्चर में मैंने Environment के कुछ एस्पेक्ट्स के बारे में बात करी थी, इकोसिस्टम के कुछ एस्पेक्ट्स के बारे में बात करी थी। आज मैं Biodiversity के कुछ एस्पेक्ट्स के बारे में बात करने वाला हूं और कुछ करंट Biodiversity के एस्पेक्ट्स को हम लोग यहाँ पे कवर करने की कोशिश करेंगे जो कि साल भर में न्यूज़ में चल रहे थे। So guys, if you are following it, again आप लोगों ने ये कोर्स भी सब्सक्राइब किया होगा HAS Prelims Marks Booster का, जो हमारी एप्लीकेशन में चल रहा है, जिसमें हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस ऐड कर रहे हैं। ज्योग्राफी सारी ऐड कर दी है, Environment भी ऐड हो गया है। सो, आप इसको जाओ, क्वेश्चंस को यहाँ पे अटेम्प्ट करो, that is going to help you out in your preparation. And I hope आपकी 26 सितंबर वाली प्रिपरेशन भी अच्छे से चल रही है, रिवाइज अच्छे से कर रहे हो, and if everything goes well हम लोग प्रीलिम जरूर क्लियर करेंगे गाइस, ठीक है जी। सो, आज का जो टॉपिक रहने वाला है that is going to be biodiversity. उसके ऊपर जो कंटेंट्स हैं ये हम लोग उसके बेसिकली कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे, India की Biodiversity के बारे में बात करेंगे, कुछ Biodiversity के ऊपर अपडेट्स हम लोग देखेंगे, कुछ जानवर, कुछ पक्षी, कुछ इस तरह की जो स्पीशीज है जो न्यूज़ में चल रही हैं, इनके बारे में हम लोग थोड़ा देखेंगे और इंपॉर्टेंट फ्लोरा फौना के ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे गाइस, ठीक है जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले हम लोग Biodiversity को एज इन सच कंसेप्ट के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। Biodiversity जो है it was first coined by Walter G Rosen. Rosen ने 1986 में इस टर्म को, कंसेप्ट को कॉइन किया था, जिसे हम जैविक विविधता भी बोल देते हैं। जैविक विविधता तो सिंपली हम लोग क्या मतलब समझते हैं, जैविक विविधता जो है it is the variety of life in the earth. हम लोग अपने धरती को, अपने अपने ग्रह को देखते हैं तो इसके अंदर हम लोग देखते हैं बहुत सारे जीव जंतु आपको देखने को मिलते हैं, अलग अलग प्रकार के पेड़, पक्षी, पौधे हमको देखने को मिलते हैं और इन सब की कलेक्टिविटी को हम लोग जो है Biodiversity बोल देते हैं। All the living life which we find in our earth, the variety and variability of life जो हमें अपनी दुनिया में देखने को मिलती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग Biodiversity टर्म को कॉइन करते हैं, ठीक है। Biodiversity को that is what biodiversity is all about, ठीक है। सो Biodiversity को हम लोग किस तरह से बेसिकली डिफाइन करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, तीन लेवल में हम लोग डिस्क्रिप्शन करते हैं इसका। Biodiversity first is genetic diversity. Genetic diversity जो है, अगेन इसको इस तरह समझो, it is within the organism diversity जो हम लोग देखते हैं, एक ऑर्गेनिज्म के अंदर जो हम लोग डाइवर्सिटी देखते हैं। Because देखिए ना, अगर एक ही स्पीसी के ऑर्गेनिज्म की अगर हम बात करें तो वो वो दोनों भी एक जैसे नहीं होते। अगर हम अपनी ह्यूमंस की स्पीशीज की बात करें तो उनमें भी हम लोग क्या देखते हैं, बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे डिफरेंसेस देखते हैं। कॉकेशियन रेस अलग तरह से दिखती है, मंगोलॉइड्स अलग तरह से दिखते हैं, अफ्रीको अफ्रीको जो अपना अफ्रीकन रेस अलग तरह से दिखती है, ठीक है जी। सो अगेन बहुत सारी इस तरह की रेसेस हैं जो अलग अलग तरह से दिखती हैं despite being a single species. ऐसा क्यों होता है? Because जो जेनेटिक मेकअप है वो एक नहीं होता। जेनेटिक मेकअप में थोड़े बहुत चेंजेस आने से हम लोग क्या देखते हैं, जेनेटिक डाइवर्सिटी देखते हैं। इससे बेसिकली क्या होता है, जो भी क्लाइमेटिक अडेप्टेशन है या क्लाइमेटिक वल्नरेबिलिटीज हैं, इसको टैकल करने के लिए एक स्पीशी के पास जो है क्या मिलता है, uh, उसके पास एक uh, आप कह सकते हो बेटर चांस होता है इन वल्नरेबिलिटीज को झेलने के लिए, ठीक है जी। उसके बाद हम लोग बात करते हैं स्पीसी डाइवर्सिटी की। स्पीसी डाइवर्सिटी हम लोग देखते हैं विद इन द स्पीशीज, हम लोगों ने देखा जेनेटिक डाइवर्सिटी है। जब हम बहुत एक इकोसिस्टम में बात करते हैं, एक बायोटिक कम्युनिटी में बात करते हैं, तो हम लोग अलग अलग तरह की स्पीशीज देखते हैं, X species, Y species, Z species, बहुत अलग अलग तरह की स्पीशीज देखते हैं। तो एक एरिया में जितनी नंबर ऑफ स्पीशीज हम लोग देखते हैं उसे हम स्पीसी डाइवर्सिटी के हिसाब से बात करते हैं, ठीक है जी। द हायर बायोडाइवर्स एक पर्टिकुलर एरिया होगा, इसका मतलब वहां पे ज्यादा से ज्यादा स्पीसीज आपको देखने में मिलेंगी। हम यहाँ पे बोलते हैं, वर्ड यूज करते हैं स्पीसी रिचनेस, ठीक है जी। सो स्पीसी की रिचनेस जो है हमें बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, that means there are lots and lots of number of species जो आप उस पर्टिकुलर एरिया में देखते हो। एग्जाम्पल जैसे कि हम लोग रेन फॉरेस्ट देखते हैं अमेज़न के, तो वहां पे आपको जो है 1200 से ज्यादा जो है बर्ड्स की स्पीशीज आपको देखने को मिलती है। तो अगेन स्पीशी रिचनेस देखो कितना हाई है, बर्ड्स जो है ऑलमोस्ट 1200 से ज्यादा बर्ड्स की स्पीशी देखने को मिलती है, ठीक है जी। अगर हम इंडियन के वेस्टर्न घाट्स के बारे में बात करें तो अगेन यहाँ पे चार सौ ज्यादा एम्फीबियन स्पीशीज देखने को मिलती हैं। दैट इन इटसेल्फ टेल्स कि ये क्या है, स्पीसी डाइवर्सिटी, स्पीशी रिचनेस बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, ठीक है जी। थर्ड जो हम लोग प, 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 जो आपका पैरामीटर लेते हैं for eco for for biodiversity को जानने के लिए, दैट इज इकोसिस्टम डाइवर्सिटी, कि बेसिकली कितने इकोसिस्टम आपको देखने में मिलते हैं एक पर्टिकुलर एरिया के अंदर, ठीक है जी। It can be a grassland ecosystem, it can be grassland, नदी जा, जा रही होगी तो it can be a pond और अ स्ट्रीम, रिवर इकोसिस्टम हो सकता है, it can be a jungle ecosystem, it can be a tree ecosystem. बहुत सारे इकोसिस्टम जो है एक पर्टिकुलर एरिया में कंबाइन कर सकते हैं और इसको हम लोग इकोसिस्टम डाइवर्सिटी बोलते हैं, ठीक है जी। More the number of ecosystems interacting with each other, जितना ज़्यादा इंटरैक्ट करेंगे एक दूसरे के साथ उतना ही ज़्यादा वहाँ पे आपको क्या Biodiversity या स्पीशी रिचनेस देखने को मिलती है, बिकॉज यहाँ पे भी दो आपके इकोसिस्टम मिलते हैं वहाँ पे एज इफेक्ट देखने को मिलता है। आई होप आपने एज इफेक्ट के बारे में पढ़ा होगा, अगर नहीं है तो पिछले लेक्चर में मैंने आपको यहाँ पे बड़े डिटेल में बताया था। तो इकोसिस्टम डाइवर्सिटी वहाँ पे हाई देखने को मिलती है, ठीक है जी। सो इन तीन तरीके से हम लोग जो है Biodiversity देखते हैं, genetic diversity, species diversity and ecosystem diversity. So अगर आपने इकोसिस्टम डाइवर्सिटी पढ़ी है तो उसमें अल्फा डाइवर्सिटी, बीटा डाइवर्सिटी और गामा डाइवर्सिटी के बारे में पढ़ा होगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ कि भाई ये सब चीज़ें क्या होती हैं एंड उसके साथ एग्जाम्पल भी देके देखना, ठीक है जी। सो नेक्स्ट आगे मूव करते हैं, इंपॉर्टेंट कुछ टर्म्स हम लोग यूज करते हैं जब हम Biodiversity को बात करते हैं। स्पेशली हम लोग वर्ड यूज करते हैं जो कि आपने बहुत बारी पढ़ा होगा, जैसे एंडेमिज्म या एंडेमिक, ठीक है जी, कि हम लोग बोलते हैं कोई एक्स प्लांट जो है वो एंडेमिक है लेटर से साउथ एशिया के। तो ये बेसिकली चीज क्या होती है, एंडेमिज्म से हमारा क्या मतलब होता है? एंडेमिज्म से मतलब है कि वो पर्टिकुलर स्पीशी उसी पर्टिकुलर एरिया का नेटिव में नेटिव है या वहीं पे मिलती है और उसके अलावा वो और कहीं देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। सो अगर मैं बोलता हूँ कि एक्स स्पीसी जो है एंडेमिक है साउथ एशिया के, दैट मीन साउथ एशिया के अलावा ये और दुनिया में कहीं पे नहीं देखने को मिलती है, ठीक है जी। Specially this is specially true for plant species because plant जो है they are very very endemic to a particular area and animal जो है वो थोड़े ज़्यादा मोबाइल होते हैं तो उनको हम लोग जनरली एंडेमिक नहीं कहते हैं, होते हैं एंडेमिक होते हैं बट अगेन प्लांट्स के लिए हम लोग काफ़ी स्पेसिफिकली यूज करते हैं इसको। Then second is cosmopolitan distribution. Cosmopolitan distribution means वो जानवर या वो स्पीशीज जो ऑलमोस्ट हर तरह के इकोसिस्टम में आपको देखने को मिल जाएंगे और किसी एक जगह के स्पेसिफिक नेटिव नहीं होते हैं। जैसे एंट्स हैं, है ना, एंट्स की बहुत आयत में स्पीसीज जो है आपको हर ऑलमोस्ट क्लाइमेटिक जोन में देखने को मिल जाती है, हर आपको बायोम में देखने को मिल जाती है। तो this is basically cosmopolitan distribution. Human beings के बारे में बात करो तो वो भी क्या है, वो आपको हर जगह देखने को मिलते हैं। सो एंडेमिज्म है एंड कॉस्मोपॉलिटनिज्म है, ठीक है जी। सो ये हम लोग इस तरह से Biodiversity को देखते हैं, ठीक है। उसके बाद आज हम लोग Biodiversity के ऊपर क्यों इतना डिस्कशन करते हैं, because, और ये पेपर के लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, because हम लोग बहुत रैपिड लॉस देख रहे हैं Biodiversity का। जैविक विविधता जो है वो हमारी दुनिया में लाइक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, इकोसिस्टम सर्विसेज देती है, बायोलॉजिकल सर्विसेज हमें उससे मिलती हैं। अगर आप सिंपली इकोसिस्टम सर्विसेज की बात करोगे Biodiversity की, तो वर्ल्ड जो आपका सॉरी वर्ल्ड क्या नाम है, यूनेप जो है आपका, वो इसको ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 200 बिलियन डॉलर के आसपास में आंकता है एक साल में। इतना जो लाइक वैल्यू है Biodiversity की सर्विसेज जो हमें मिलती हैं, ठीक है जी। सो अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा सर्विसेज हमको देखने मिलती हैं। और इसका लॉस क्यों हो रहा है, लॉस हो रहा है मेजरली मेजरली जो है अगेन नेचुरल वे से भी हम लोग Biodiversity लॉस देखते हैं, Biodiversity में लॉस आते हैं नेचुरल साइकिल से, जैसे कि हम लोग मास एक्सटिंक्शन देखते हैं उनसे भी आते हैं। बट आजकल जो भी हम लोग Biodiversity लॉस देख रहे हैं, it is basically because of the anthropogenic activities. Anthropogenic means human induced activities, ठीक है जी। चार इंपॉर्टेंट रीजन जो कि Biodiversity के लॉस का कारण बन रहे हैं आज, सबसे नंबर वन में आता है हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, ठीक है जी। कोई भी जानवर है उसका अगर रेंज एरिया, ये पर्टिकुलर एरिया है, हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग बीच में रोड्स निकाल रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे जंगल काट रहे हैं, इस एरिया को हमने अर्बन एरिया बना दिया है ना, इस एरिया में हम लोगों ने सेटलमेंट्स कर दी हैं, यहाँ पे हम लोगों ने रोड आएंगे तो ढाबे वाबे भी आएंगे एंड ऑल that thing. तो धीरे धीरे क्या हो रहा है, एक प्रिस्टीन Environment, एक इकोसिस्टम एक पर्टिकुलर जानवर का धीरे धीरे खत्म होता है, और खत्म होने के कारण क्या होता है, उसका हैबिटेट लॉस और फ्रेगमेंटेशन हो जाता है, और इसके कारण क्या होता है, उस जीव की जो है नंबर्स कम हो जाते हैं, ठीक है जी। जनरली ये जो है this is this is playing a very devastating role as far as the top predators are concern. जैसे कि टाइगर्स की आप लगाओ बात करो, बर्ड्स की बात करो, है ना। तो जनरली क्या होता है, टाइगर को बहुत बड़ा एरिया चाहिए। धीरे धीरे क्या हुआ, हमने एरिया जंगल काटने स्टार्ट कर दिया, हमने हैबिटेट फ्रेगमेंट कर दिया, तो टाइगर की पॉपुलेशन डिक्लाइन कर गई। टाइगर की पॉपुलेशन डिक्लाइन करेगी तो क्या होगा, नीचे का सारा इकोसिस्टम जो है कोलैप्स कर जाता है। Tiger is an eco, it's a keystone species, ठीक है। तो जैसे जैसे टाइगर की स्पीशी की पॉपुलेशन कम हुई, यहाँ पे क्या होगा, पूरा इकोसिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। तो हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है Biodiversity लॉस के लिए, ठीक है जी। Second is alien species invasion. Alien species invasion second largest जो फैक्टर है Biodiversity के लॉस होने का, that is alien species invasion. अब एलियन स्पीशी क्या है, हम लोग ऐसे थोड़ा कि परा, पराजीवी जो पराजीवियों को लेके हम यहाँ पे उगा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। इट इज़ बेसिकली हम लोग किसी एक जगह के एंडेमिक या नेटिव प्लांट को या नेटिव स्पीशी को हम लोग दूसरी जगह में इंट्रोड्यूस कर देते हैं। ए को हम लोगों ने बी में, बी इकोसिस्टम में इंट्रोड्यूस करती है जहाँ पे उसका कोई नेचुरल प्रेडेटर नहीं है और वो बिल्कुल नया है, है ना। तो इससे क्या होगा, वो बैलेंस बिगड़ जाता है, उसका कोई नेचुरल प्रेडेटर ना होने के कारण वो रिसोर्सेज को बहुत ज़्यादा वो करता है, हॉग करता है और धीरे धीरे जो है ग्रो करना स्टार्ट करता है। इससे जो वहाँ की नेटिव स्पीशीज होती हैं उनको बहुत ज़्यादा हार्म होता है क्योंकि उनके ऊपर तो प्रेडेटर बैठा हुआ है। तो इवेंचुअली क्या होता है, धीरे धीरे वो सारे इकोसिस्टम को ओवरटेक कर लेते हैं, धीरे धीरे क्या करता है वो बहुत जल्दी फैलने लग जाते हैं, ठीक है। जानवरों की बात करें या फिर प्लांट्स की बात करें, इसे हम लोग कहते हैं alien invasion. Yes, alien species invasion, जिससे कि नेटिव स्पीशीज जो है वो खत्म हो जाती है। बहुत सारे एग्जाम्पल हैं इसके, जैसे कि हम लोग बात करें अफ्रीकन कैटफिश है। अफ्रीकन कैटफिश जो है इलीगली लेक विक्टोरिया में हमने इंट्रोड्यूस करी थी, उससे क्या हुआ, जो लोकल कैटफिश हैं वो सारी साफ हो गई, ठीक है जी। हमने इसी तरह से अपने अगर India में बात करें तो बहुत सारे, जैसे कि प्रोसिफरस जुलीफेरा है, लेंटेना कैमेरा है, बहुत सारे इस तरह के प्लांट स्पीशीज जो कि एग्जॉटिकली इंट्रोड्यूस करी गई थी, eventually now they have invaded throughout the India, ठीक है। इसे हम लोग एलियन स्पीशी इन्वेजन कहते हैं। बहुत सारे और एग्जांपल्स भी हैं, जैसे नाइल पर्च एक और बहुत क्लासिकल एग्जाम्पल दिया जाता है। ये भी स्पीशी जो है फिश की स्पीशी हमने नाइल के आसपास में या नाइल वाले रीजन में इंट्रोड्यूस करी थी। इससे क्या हुआ, जो लोकल चिचलिड फिशेज यहाँ पे छोटी फिश मिलती थी वो सारी खत्म हो गई, ठीक है ना। तो ये इस तरह के एग्जाम्पल्स है एलियन स्पीशी इन्वेजन के। आगे अभी हम देखते हैं India में कुछ एलियन स्पीशी इन्वेजन के बारे में, एलियन स्पीशीज के बारे में आपको यहाँ पे थोड़ी जानकारी दूंगा। नेक्स्ट इज ओवर एक्सप्लॉयटेशन। हर चीज का ओवर एक्सप्लॉयटेशन करना, ठीक है। हम लोगों को ये लाइक ह्यूमंस को ये है कुछ है ना कि like we always go for our greed rather than our need, and eventually हमने क्या किया, ओवर एक्सप्लॉइट किया, जंगलों को ओवर एक्सप्लॉइट किया, हमने एग्रीकल्चर ओवर एक्सप्लॉइट करना स्टार्ट किया, है ना। हम लोगों ने फिशिंग करनी स्टार्ट की तो फिशिंग ओवर एक्सप्लॉइट करनी स्टार्ट कर दी, जानवरों को मारते हैं लाइक टाइगर्स को मारना स्टार्ट किया for for fur, for trophy purposes and all, धीरे धीरे मारना स्टार्ट किया, राइनो सारे साफ कर दिए। तो again over exploitation of resources have always been one of the most important reasons जिसके कारण Biodiversity का लॉस हुआ। And finally pollution, human induced pollution, ठीक है जी। हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं, देखो हमारे व्हीकल चलाने से क्या हो रहा है, पोलर बियर वहां पे पोल्स में खत्म हो रहे हैं ना। न्यूज में भी चल रहा था कि लाइक अगर ये न्यूज में भी आया था, I guess it was UNEP, UNEP की कोई रिपोर्ट थी जिसमें बोला गया कि 2050 तक पोलर बियर जो है ऑल टुगेदर एक्सटिंक्ट हो जाएंगे अगर ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर हमने कुछ काम नहीं किया। तो पोल्यूशन के कारण क्या हो रहा है, pollution, more we are polluting, it is again making the environment of a lot of species harmful, उसको जो है पोल्यूट कर रहा है, इस करके इवेंचुअली क्या हो रहा है, उनकी जो है स्पीशीज वो ड्विंडल कर रही हैं या उनके नंबर्स जो है वो ड्विंडल कर रहे हैं। पोल्यूशन हम लोग कर रहे हैं ना, जैसे कि एग्जांपल अगर आप बात करो मरीन पोल्यूशन कर रहे हैं, प्लास्टिक पोल्यूशन हम लोग कर रहे हैं, तो मरीन एरियाज में क्या हो रहा है, वहाँ के इकोसिस्टम खराब खराब हो रहे हैं, कोरल जो है वो खत्म हो रहे हैं, कोरल के साथ सारा इकोसिस्टम खत्म हो रहा है, ठीक है। All these things basically are example of pollution. So these are four aspect जहां पे हम लोग Biodiversity का लॉस देखते हैं, ठीक है। Biodiversity का लॉस जैसे मैंने आपको बताया, it has been occurring naturally also, it has been occurring according to the human factors also. तो इसके इस किसी पर्टिकुलर स्पीसी के लॉस्ट हो जाने से, Environment पे लॉस्ट हो जाने से उसको हम लोग क्या कहते हैं, this is called as extinction. Extinction means nothing but जब last individual of up that particular species has died and there is no more individual left, उसको हम लोग बोल देते हैं एक्सटिंक्शन, ठीक है जी। सो इवेंचुअली हमने नेचुरल एक्सटिंक्शन भी देखे हैं और अभी हम लोग ह्यूमन बेस्ड एक्सटिंक्शन भी देख रहे हैं, ठीक है जी। नेचुरल एक्सटिंक्शन हमने पांच लार्ज स्केल मास एक्सटिंक्शन देखे हैं, नेचुरल मास बेस्ड एक्सटिंक्शन देखे हैं अपनी धरती पे। पांच एपिसोड्स हुए हैं मास बेस्ड एक्सटिंक्शन के, जैसे कि लेटेस्ट वाला था आपका केटी एक्सटिंक्शन या क्रिटेशियस, क्रिटेशियस एक्सटिंक्शन जिसे बोल देते हैं। सो लास्ट हमने एक्सटिंक्शन देखा है, अभी हम लोग कह रहे हैं कि सिक्स्थ मास एक्सटिंक्शन चल रहा है, जिसे हम लोग एंथ्रोपोजेनिक एक्सटिंक्शन कहते हैं या जिसे हम लोग होलोसीन एक्सटिंक्शन भी बोल देते हैं, ये अभी चल रहा है, ठीक है, जिसमें ह्यूमंस के फैक्टर्स के कारण, ह्यूमन के कारण जो स्पीशीज है Biodiversity उसका लॉस हो रहा है, ठीक है जी। और माना जा रहा है कि ये लॉस जो है it is very very high, around hundred of species जो हैं per year they are getting lost. और अगर नेचुरली देखा जाए तो अगर नेचुरल फैक्टर्स के कारण it was just one species per year, but it is now increase to hundred species per year. So कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि हम लोग जो है छठे मास एक्सटिंक्शन के टाइम पे चल रहे हैं, ठीक है कि नहीं। So that is there. So जैसे मैंने आपको भी आगे बताया था कि like will be talking about some of the invasive species in India. So थोड़े थोड़े ऊपर ऊपर से देख लो, these are the species highlighted by Zoological Survey of India. इन्होंने बताया अफ्रीकन एप्पल स्नेल फिश, ठीक है जी, papaya mealybug, cotton mealybug, African sailfin catfish है, ब्लैक वाटल है, वाटर हाइसिंथ जिसे हम इकोर्निया भी बोलते हैं भाई, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत लाइक आप कह सकते हो फेमस एग्जांपल है इन्वेजिव स्पीसीज का। जितने भी आप लेक्स देखते हो, आपकी फ्रेश वाटर लेक्स है जहाँ पे आपको ऊपर जो है इस तरह के फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स दिखते हैं जिसने पूरे लेक्स को कवर कर रखा है, these are these water hyacinth, ठीक है जी। चिल्का लेक, इसके अंदर जो है इसका बहुत बड़ा इशू दिख रहा था, लोकटक लेक में भी इसका बहुत बड़ा इशू है, almost all the fresh water lakes के ऊपर ये वाटर हाइसिंथ का इशू चल रहा है, ठीक है जी। So very very important. Then black mimosa is there, parthenium या कांग्रेस ग्रास, ठीक है ना, आपने देखी होगी वो जिस तरह से ऐसे छोटी सी लाइक इस तरह की श्रब होती है जिसके ऊपर ऐसे वाइट सी गोभी सी गोभी टाइप की चीज़ उगी होती है, that is called as congress grass या पार्थेनियम, ठीक है जी। सो आप देखना थ्रू आउट India ये बहुत ज़्यादा एग्रेसिव कॉलोनाइजर है और ये लोकल स्पीशीज को बहुत ज़्यादा हार्म करती है, ठीक है जी। कैनिबल स्नेल फिश है, इंडियन बुल फ्रॉग है, lantana camara again one of the most important and famous plant species जो कि इन्वेसिव हो चुकी है। So there are like lot of species जो कि इन्वेसिव है, these are some of the important ones which I have highlighted, ठीक है जी। प्रोसिफरस जूलीफेरा ये भी एक है, this is this was also asked in the paper. तो ये कुछ जो है आपके यहाँ पे एग्जांपल है, ठीक है। I hope इनमें से कोई कुछ पूछ ले, अगर कोई इनको पूछने का पड़ जाए तो इसमें से पूछ ले, तो that will be beneficial for us, ठीक है। Then coming to biodiversity in India, जैविक विविधता की बात करते हैं अपने देश में किस तरह की जैविक विविधता आपको देखने को मिलती है। सो अगेन स्पीसी रिचनेस के मामले में India जो है सेवेंथ आता है, सेवेंथ इन In terms of mammal seventh आता है, ninth in terms of birds and fifth in terms of reptiles. So it is one of the mega diverse countries of the world where lots and lots of species are found. ठीक है जी, एंडेमिज्म के मामले में we are tenth in birds, like we have around 69 species, fifth in reptiles around 156 species reptiles की तो सिर्फ यहीं पे मिलती हैं, सेवेंथ इन एम्फीबियन 110 कर स्पीशीज एम्फीबियंस की सिर्फ यहीं पे मिलती हैं और कहीं पे नहीं मिलती। ठीक है जी, that tells India is very very rich as far as biodiversity is concern. अगर Biodiversity की बात करें तो India को हम लोगों ने कैटेगराइजेशन कर रखी है, हम दो रेल्म्स में बांटा हुआ है आपका। जैसे ऊपर वाला साइड जो है, जो हिमालयन वाली साइड है, उसे हम लोग प्ले आर्कटिक रेल्म बोलते हैं और नीचे वाली साइड को हम लोग मलायन रेल्म बोलते हैं। So Palaearctic and Malayan realm. Further जो है फाइव बायोम्स में हमने बांट बांट रखा है इसको, and then ten biogeographic zones में डाल रखा है और ट्वेंटी फाइव बायो ज्योग्राफिक प्रोविंसेस में हम लोगों ने डाल रखा है। ठीक है जी, ये ये आपको जो है टेन डिफरेंट बायोजियोग्राफिक जोन्स और प्रोविंसेस मैंने लिख रखे हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज इनको रिवाइज करके चल जाना। ऊपर ऊपर से मैं आपको बायोजियोग्राफिक जोन्स बता देता हूँ। पहला biogeographic zone is your trans Himalayas वाला रीजन, ठीक है। Second is your main Himalayas वाला पोर्शन, ठीक है, मेन हिमालयस वाला पोर्शन है सारा, इसमें सिक्किम और आपका अरुणाचल तक आ जाता है। उसके बाद थर्ड जो है आपका दिस इज पूर्वांचल वाला, नॉर्थ ईस्ट India वाला रीजन है आपका। चौथा जो है आपका this is Gangetic plains, ये आपका आ जाता है, ठीक है जी। पांचवा जो है आपका this is Deccan plateau, Deccan plateau आ जाता है। छठा जो है वो आपका डेजर्ट थार वाला रीजन आ जाता है। सातवां आपका सेमी एरिड रीजन है, ठीक है जी। आठवां आपका जो है वेस्टर्न घाट्स वाला रीजन हो गया आपका। नौवां जो है आपका ये कोंकण आपका जो है कोस्टल रीजन है, इंक्लूडिंग your Lakshadweep वाला पोर्शन, एंड दसवां आपका जो है आइलैंड्स है which includes Andaman and Nicobar. तो ये आपके दस बायोजियोग्राफिक जोन्स हैं, ठीक है जी। एंड इसके साथ जो है आपके पच्चीस हमने प्रोविंसेस में डाल रखा है, ये आपके जो है प्रोविंसेस हैं इसके अंदर दिए हुए हैं, ठीक है जी। प्लीज़ इसको एक बार आप चेक करके जाना सारे, ओके। देन अगर मैं बात करूं Biodiversity कंजर्वेशन की, तो वर्ल्ड लेवल पे Biodiversity कंजर्वेशन कैसे हो रहा है, it is being done in two systems. एक है आपका इन सिटू एंड एक है आपका एक्सिटू, ठीक है। इन सिटू इज मीन्स हम लोग उसी पर्टिकुलर इकोसिस्टम एक जानवर को या किसी पर्टिकुलर स्पीशीज को उसी पर्टिकुलर उसी के इकोसिस्टम, नेचुरल इकोसिस्टम में हम लोग उसे सेव करने की कोशिश करते हैं, इसे हम इन सिटू प्रिजर्वेशन कहते हैं। एंड जैसे इसमें हम लोग Protected area नेटवर्क्स बनाते हैं कि जैसे कि अब टाइगर है, टाइगर अपने नेचुरल हैबिटेट में जो मिलता है, हम पूरे उस नेचुरल हैबिटेट को सेव करने की कोशिश करते हैं if we want to save the tiger. So इसको हम लोग इन सिटू प्रिजर्वेशन बोल देते हैं, ठीक है जी। एक्सिटू प्रिजर्वेशन इज दैट जहां पे हम लोग क्या करते हैं, किसी कारणवश हम उसे नेचुरल Environment में सेव नहीं कर सकते, तो हम लोग उसे उठा के, उस स्पीशी को उठा के हम लोग आर्टिफिशियल Environment में डालते हैं और वहां उसे सेव करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जैसे हमने टाइगर को निकाल के अभी हमने जू में रख दिया, तो this is basically an ex situ form of preservation, ठीक है। इन सिटू में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग Protected area नेटवर्क्स बनाते हैं। Protected area नेटवर्क्स में जैसे कि आपके आते हैं बायोस्फीयर रिजर्व्स आते हैं, national park, wild life sanctuaries आती हैं, ठीक है जी। सेक्रेड बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, marine and terrestrial biosphere reserves हैं आपके Protected area नेटवर्क्स में। और इंपॉर्टेंट एक वो है जैसे सेक्रेड ग्रूव्स हैं आपके या फिर लेक्स हैं, ठीक है जी। जैसे अगर आप देखो बहुत सारे इस तरह के सेक्रेड ग्रूव्स हैं आपके, जैसे हिमाचल की बात करो तो देवबन है, ठीक है, कुल्लू में, या फिर रेणुका रेणुका जी लेक है, ठीक है। तो these are all sacred groves and lake जो हम लोग देखते हैं, जिसको हम लोग थ्रू रिलीजियस टेस्टामेंट्स हम लोग सेव करने की कोशिश करते हैं, ठीक है जी। एक्स टू जो है, एक्स टू में क्या आता है, generally seed banks and gene banks आपको देखने मिलते हैं, क्रायो बैंक्स देखने मिलते हैं जहाँ पे हम लोग जर्म प्लाज्म्स को प्रोटेक्ट करते हैं, एंड बोटेनिकल गार्डन्स जिसे हम लाइक रोज गार्डन्स भी बोल देते हैं, botanical gardens and zoological gardens and aquariums, जहाँ पे हम लोग मरीन लाइफ या फिर आपका प्लांट लाइफ या एनिमल लाइफ को हम लोग प्रिजर्व करते हैं, ठीक है जी। India का Protected एरिया नेटवर्क की बात करूँ तो हम लोगों के पास 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, 104 नेशनल पार्क्स और 550 45 के आसपास में हम लोगों के पास वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज देखने को मिलती हैं, ठीक है। सारी मैं नहीं कराऊंगा, वर्ल्ड में ऊपर ऊपर से थोड़ी सी चीज़ें बताता हूँ आपको। जैसे वर्ल्ड लेवल में हम लोग क्या कर रहे हैं, यूनेस्को 1975 से प्रोग्राम चला रहा है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स डिक्लेयर करते हैं हम लोग, जिसके अंदर both cultural sites as well as natural sites हम लोग डिक्लेयर करते हैं, जिसमें कि India के जो है इन टोटल 40 साइट्स डिक्लेयर की गई हैं और ये जो है आपकी सात साइट्स हैं, these are natural site जो कि India की यहाँ पे देखने को मिलती हैं, ठीक है जी। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो है इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूज़ में भी चल रहा है। रिसेंटली हमने यहाँ पे दो साइट, पहले थर्टी एट होती थी, रिसेंटली हमने यहाँ पे दो साइट्स ऐड करी हैं। दे आर ऑल बोथ, दोनों के दोनों जो है कल्चरल साइट्स हैं। दे आर रमप्पा टेम्पल है, ठीक है, कलकत्ता रुद्रेश रुद्रेश्वरा टेम्पल है ये आपका तेलंगाना में, एंड then Dholavira, ठीक है, जैसे हड़प्पन सिटी इन गुजरात, ये हम लोगों ने ऐड करी है, ठीक है जी। सो सात यहाँ पे नेचुरल साइट्स भी हैं, ये सात नेचुरल साइट्स आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है जी, ये यहाँ पे दी हुई हैं। देन Biodiversity हॉटस्पॉट्स, ठीक है जी, ये Biodiversity हॉटस्पॉट 1988 में कंसेप्ट स्टार्ट हुआ था, नॉर्मन मायर ने कंसेप्ट स्टार्ट किया था। इन्होंने बोला था कि पूरे वर्ल्ड में तो हम लोग Biodiversity को बचाना मुश्किल है, बट एटलीस्ट जो हॉटस्पॉट एरिया जहाँ पे Biodiversity बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है उन एरियाज़ को हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है जी। सो इन एरियाज़ को हम लोग प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और uh, India में जो है इन टोटल अभी तक हमारे पास थर्टी सिक्स Biodiversity हॉटस्पॉट्स हैं और India में जो है चार Biodiversity हॉटस्पॉट्स आपको देखने को मिलते हैं। चार एरियाज ऐसे आते हैं जो कि चार अलग अलग Biodiversity हॉटस्पॉट्स में आते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग फटाफट से बात कर लेते हैं। First is your part of Himalayas, Himalayas वाला रीजन है आपका, ठीक है जी। हिमालयस वाले रीजन में आपको जनरली कौन से देखने मिलते हैं, most part of your Nepal, Sikkim, Arunachal Pradesh and some part of your Terai region of Nepal and Bihar, यहाँ पे ये देखने को मिलता है आपको। Then is your eastern Himalayas, ठीक है जी। ईस्टर्न हिमालय जिसे हम इंडो बर्मा रीजन भी बोल देते हैं। इंडो बर्मा में आपको जो है पूर्वांचल वाला रेंज, सारा पूर्वांचल वो है आपका India का देखने को मिलेगा, ठीक है जी। Then Western Ghats and Sri Lanka, ये आपको देखने को मिलता है, this is the third. And then fourth part is your Nicobar islands along with the South Asia, जिसे हम लोग सुंडा ग्रुप भी बोल देते हैं, ठीक है, सुंडा लैंड भी बोल देते हैं। तो ये Biodiversity हॉटस्पॉट है। तो चार हमारे पास Biodiversity हॉटस्पॉट है, वेस्टर्न घाट्स, ठीक है जी, then is your Himalayas, then your eastern part portion of Himalayas and जिसे हम इंडो बर्मा बोल देते हैं, and then fourth one is Nicobar group, ठीक है जी। तो आपको जो है इनकी Biodiversity के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए, ठीक है। देन हम लोगों ने एक और काम क्या स्टार्ट किया था, जैसे man and biosphere programme UNESCO ने स्टार्ट किया था 1971 में। मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के तहत हम लोग क्या कर रहे थे, हम लोग इकोसिस्टम, जो आपका इकोसिस्टम है अलॉन्ग विद ह्यूमन, उसकी उसकी इंटरफेरेंस या ह्यूमन का हम लोग फुटप्रिंट देखना चाहते थे कि इकोसिस्टम में क्या निकल के आता है, कैसे ह्यूमंस जो हैं वो आप कह सकते हो इकोसिस्टम में इंटरेक्ट कर रहे हैं। इसको जो है इन्होंने एक प्रोग्राम के तहत देखने की कोशिश करी। This was man and biosphere programme, जिसमें बेसिकली बायोस्फीयर या फिर इस तरह के इकोसिस्टम को कंजर्व करने की बात कर रही थी, जहाँ पे human being also plays a very important role in both conservation, preservation as well as sustainable use. ठीक है जी। सो 1971 में हमने स्टार्ट किया था, India में 1986 में स्टार्ट किया था। इसके तहत हम लोगों के पास इन टोटल 18 आप हमारे जो हैं बायोस्फीयर रिजर्व्स हम लोगों ने कैटेगराइज कर रखे हैं। ठीक है जी। 18 बायोस्फीयर बायोस्फीयर रिजर्व जो हैं वो कैटेगराइज कर रखे हैं, जिसमें से अब जो है वो 12 बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो वर्ल्ड ये यूनेस्को जो है इनको क्या करता है, यूनेस्को इनको रिकॉग्नाइज करता है। ठीक है जी। लेटेस्ट जो है पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है हमारा वो हम अभी अभी रिसेंटली रिकॉग्नाइज भी हुआ है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है जी। सो, सबसे पहला कौन सा था, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व हमने बनाया था। सबसे बड़ा हमारे पास कौन सा है, Gulf of Mannar biosphere reserve है, ये मरीन बायोस्फीयर रिजर्व है आपका। सबसे छोटा कौन सा है, this is पन्ना। ठीक है, यहाँ पे मैंने ये सारे रिजर्व्स के बारे में थोड़ा थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे रखा है, प्लीज़ इनको अपनी तरफ से पढ़ जाना, मैं सारी चीज़ें डिटेल में नहीं पढ़ सकता हूँ क्योंकि लाइक ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो all of these reserves have been written here and इनके बारे में जितना भी इंफॉर्मेशन है, कौन कौन से यहाँ पे की फ्लोरा फौना देखने में मिलता है वो यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, एंड इसको आप प्लीज़ एक बार जाके पढ़ना ज़रूर। ठीक है जी। पन्ना जो है हमने रिसेंटली आपका ये वर्ल्ड अपना मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम के अंदर हमने वर्ल्ड जो आपके बायोस्फीयर्स हैं इन पे हमने ऐड किया है। तो अगेन यहाँ पे टाइगर, चीतल, चिंकारा, सांबल, स्लॉथ बियर इस तरह की जो है देखने में मिलती हैं, एंड केन एरिया का कैचमेंट यहाँ पे पड़ता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है जी। इसके बाद आते हैं हम लोग टाइगर रिजर्व। टाइगर रिजर्व जो है again they are statutory, they have a statutory backing. जो हम लोग वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट देखते हैं 1972 का, उसकी जो 2006 की अमेंडमेंट थी उसके अंदर हमने tiger reserves and NTCA and world wild life crime control bureau इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन को हमने स्टैट्यूटरी बैकिंग दे दी थी। ठीक है, so tiger reserves are statutory, they have a statutory backing along with wild life sanctuaries and your your national parks. ठीक है, ओके, 1973 में हमने प्रोग्राम स्टार्ट किया था। एज ऑफ 21 जुलाई 21 हम लोगों के पास 52 टाइगर रिजर्व है, पहले 50 थे, अभी हमने दो और ऐड कर दिए हैं इसके अंदर। और ये कौन से हैं, ये मेघमलाई है, this is in Tamil Nadu, and then Ramgarh Vishdhari tiger reserve है, this is in Rajasthan. ठीक है, ये हमारे पास दो लेटेस्ट टाइगर रिजर्व्स हैं। ठीक है, India is around 70% tigers जो भी वर्ल्ड में मिलते हैं, इसका घर जो है India है, और लेटेस्ट जो सेंसस है वो 2967 टाइगर्स के आसपास में बताता है India का। ठीक है, पिछली बारी एचएस में क्वेश्चन पूछा भाई टाइगर फोरम जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो आप इनके साथ साथ की हेडक्वार्टर, इनके साथ साथ की जो ऑर्गेनाइजेशन है वो देखते चलना। ठीक है, कोर बफर स्ट्रेटेजी के ऊपर एक काम करता है। अगेन जो रिजर्व होगा टाइगर रिजर्व, उसका एक कोर एरिया होगा जहाँ पे जो है बिल्कुल भी ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं की जाती, और बफर एरिया में जो है थोड़ा बहुत ह्यूमन इंटरफेरेंस जो है वो अलाउड होती है। ठीक है जी।
चलो, सो ये हमने यहाँ पे दे रखे हैं, all these tiger reserves are there, कई से मुझे मिले थे तो मैंने यहाँ पे डाल दिया आपके लिए। Meghamalai is there, then Ramgarh Vishdhari, ये जो है इनके लेटेस्ट वाले हैं। ओके, देन हम लोग कुछ स्पीसीज के बारे में बात करते हैं, कुछ स्पीसीज जो कि न्यूज़ में चल रही थी। ग्रे फैंकोलिन जो है अगेन दिस द बर्ड जो आपको ड्रायर प्लेन्स प्लेन प्लेन रीजन्स में या फिर श्रब वाले रीजन्स में मिलता है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, लीस्ट कंसर्न में, बट न्यूज़ में चल रही थी तो मैंने डाल दिया, ठीक है। Fishing cat again vulnerable category में आता है आईयूसीएन के, स्टेट एनिमल है वेस्ट बंगाल का, और रिसेंटली जो है इसको चिल्का लेक का एम्बेसडर भी अपॉइंट किया गया है, तो that is why it is important. Fishing cat कहाँ पे मिलता है आपको? मोस्टली घने जंगलों में, कोस्टल जंगलों में आपको देखने को मिलता है ये, एंड स्टेट एनिमल है वेस्ट बंगाल का, ठीक है जी। चाइनीज पिंक डॉल्फिन या Indo Pacific humpback dolphin vulnerable है, ये आपको ईस्टर्न जो भी हमारा सी बोर्ड है वहां पे आपको कोस्टल एरियाज में देखने को मिलता है इंडियन रीजन में, तो ये भी न्यूज में चल रहा था। Himalayan brown bear again critically endangered है, हायर हिमालयन रीजन में देखने को मिलता है। It's an omnivorous animal, mammal है, ओमनीवरस मैमल है, ठीक है। छोटे मोटे जानवर भी खा लेता है, छोटे मोटे मैमल्स खा लेता है, इंसेक्ट्स भी खा लेता है, एज वेल एज प्लांट्स भी खाता है, ठीक है जी। बुरांस को बहुत पसंद करता है, तो हिमाचल का स्टेट फ्लावर इज बुरांस, हिमाचल में काफी मिलते हैं। Kugti and Tunda wildlife sanctuary यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। कहाँ पे है कुंगती एंड टुंडा, ये आप जरा नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना मेरे को, ओके। कश्मीरी स्टैग एके हंगुल क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और ये आपको जम्मू कश्मीर का स्टेट एनिमल है, ठीक है जी। कहाँ पे मिलता है? थ्रू आउट आपको हिमालयन रीजन में देखने को मिलेगा। जम्मू कश्मीर और आपका जो हिमाचल का चंबा रीजन है वहाँ पे आपको काफ़ी देखने को मिलता है कश्मीरी स्टैग एके हंगुल, ठीक है जी। इसको हमने जो है इसकी कंजर्वेशन का प्रोग्राम भी चलाए हुए हैं काफ़ी, and very very important. Snow leopard very very important, vulnerable species है, हायर हायर ऑल्टीट्यूड हिमालय में देखने को मिलता है, ठीक है जी। कश्मीर हो गया आपका, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। और इसके ऊपर बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं, हम लोग प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड चला रहे हैं, सिक्योर हिमालयाज में भी स्नो लेपर्ड एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और अभी हमने रिसेंट हमने जो है नेशनल प्रोटोकॉल अडॉप्ट किया है on snow leopard population assessment में, हम इसकी पॉपुलेशन की असेसमेंट करना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है जी। So very very important, okay. So इसकी जो रेंज कंट्रीज है आपको ढूंढनी है, कौन कौन सी रेंज कंट्रीज स्नो लेपर्ड कौन कौन सी कंट्रीज में मिलता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक बार चेक करना, ठीक है जी। Indian tiger, royal Bengal tiger endangered category में आता है, नेटिव टू इंडियन सब कॉन्टिनेंट, और बेसिकली uh, इसकी लार्जेस्ट पॉपुलेशन मैंने आपको बताया पीछे India में मिलती है, ओवरऑल 2967 जो है पॉपुलेशन मिलती है, ठीक है। टाइगर रेंज कंट्रीज हैं, ये भी आपको ढूंढनी है। बुल फ्रॉग है, लीस्ट कंसर्न है, नेटिव इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, पता नहीं क्यों न्यूज़ में था तो मैंने डाल दिया। देन पिनांगा अंडमानिसिस, ये जो है बेसिकली क्या है, it's a palm species, critical endangered palm species, जो कि आपको स्पेसिफिकली साउथ अंडमान आइलैंड में देखने को मिलती है। एंड ये यहाँ पे इसकी माउंट हेरियर नेशनल पार्क है, यहीं पे देखने को मिलती है, तो क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। ऑलिव रिडले टर्टल, इससे ज़्यादा मैंने टर्टल की स्पीशी आज तक न्यूज़ में नहीं देखी। ऑलिव रिडले टर्टल इतना ज़्यादा न्यूज़ में चलता है, लाइक कुछ न्यूज़पेपर्स का तो फेवरेट है ऑलिव रिडले टर्टल, ठीक है। तो वल्नरेबल है, ठीक है। ऑल अलॉन्ग जी ईस्टर्न कोस्ट, आपके जो आ, आपके ईस्टर्न कोस्ट है, these are known for mass nesting. ये जो टर्टल्स हैं क्या करते हैं, नेस्टिंग के लिए कोस्ट की तरफ आते हैं, लैंड में आते हैं और मास नेस्टिंग करते हैं, मीन्स बहुत बड़े बड़े नंबर्स में आके नेस्टिंग करते हैं। और दे आर नोन, चिल्का के आसपास वाला रीजन, गहीर मत्था वाला रीजन है आपका, ये वाला सारा रीजन जो है it is known for the nesting of these olive ridley turtles. So again Indian Odisha वाला रीजन है, आंध्रा कोस्ट वाला रीजन, यहाँ पे आपको देखने मिलता है। बहुत सारा न्यूज़ में चल रहा था। न्यूज़ में क्यों चल रहा था? क्योंकि रिसेंटली उड़ीसा गवर्नमेंट ने, सॉरी उड़ीसा हाई कोर्ट ने जो है उड़ीसा गवर्नमेंट से हलफनामा मांगा था कि भाई ये 800 ऑलिव रिडले टर्टल जो है मरे हुए मिले हैं, ये ऐसा क्यों हुआ, ठीक है ना। तो न्यूज़ में चलता रहता है। अरीबाड़ा जो है इनकी सिंक्रोनाइज नेस्टिंग को क्या कहते हैं, अरीबाड़ा बोलते हैं इनको। Okay, then is Himalayan tahr, okay, near threatened है, कहाँ पे मिलता है आपको? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, ये वही हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में मिलता है। एंड मेजर थ्रेट क्या है इनके? हंटिंग एंड डोमेस्टिक ग्रेजिंग इनका मेजर हंटिंग मेजर जो इसके थ्रेट्स हैं। Cheer pheasant again this was this bird was also in news, vulnerable है, कहाँ पे मिलता है? मोस्टली आपको हिमालयाज में देखने को मिलता है, नॉर्थ वेस्ट सेंट्रल हिमालयाज में देखने को मिलता है। और जनरली जो ग्रासलैंड है, श्रबलैंड वाले रीजन जहाँ पे बहुत ज़्यादा घने जंगल नहीं होंगे वहाँ पे देखने को मिलता है। रिसेंटली हिमाचल प्रदेश जो है इसके ऊपर एक्सक्लूसिवली इसके कैप्टिव ब्रीडिंग का प्रोग्राम चला रहा है। रिसेंटली हम लोगों ने चैल के आसपास में चलाते हैं और रिसेंटली शिमला में हमने जो है कुछ बर्ड्स रिलीज भी किए थे, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। चीता हम लोग जो है इसको India में तो पहले मिलता था, नाइनटीन फिफ्टीज़ में एक्सटिंक्ट हो गया था, ठीक है जी। सो एशियाटिक जो चीता है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड सिर्फ ईरान में देखने को मिलता है। ईरान से हमने मांगे थे, ईरान ने मना कर दिया। देन अफ्रीका में मिलते हैं, वो वहाँ पे वल्नरेबल कैटेगरी में है, तो वहाँ पे वल्नरेबल में आ, मतलब वहाँ पे उनके नंबर्स कंपैरेटिवली ठीक है और हम लोग वहाँ से अब इनको दोबारा रीइंट्रोड्यूस करने की सोच रहे हैं Kuno Palpur, this is in Madhya Pradesh, ठीक है। यहाँ पे हम इसे रीइंट्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं, तो काफ़ी न्यूज़ में चलता है। Great one horn rhinoceros vulnerable category में टॉल ग्रासलैंड तराई रीजन में आपको देखने में मिलता है और इसकी मैक्सिमम कंसंट्रेशन आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? काजीरंगा नेशनल पार्क में देखने को मिलती है, ठीक है जी। राइनो विजन हम लोग 2020 चला रहे थे, जिसमें हम लोग काजीरंगा के अलावा बाकी जो पांच नेशनल पार्क्स हैं उस वहाँ पे वहाँ पे इनकी जो पॉपुलेशन को रीलोकेट करने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। फन फैक्ट, मिनी काजीरंगा जो है वो किसको बोलते हैं? पाबीतोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को हम लोग मिनी का काजीरंगा भी बोलते हैं, ठीक है, याद रखना है इसको। इरावती डॉल्फिन एंडेंजर्ड है और कहाँ पे मिलती है आपको? सारा जो गंगा, ब्रह्मपुत्र, इरावती, मेकोंग रिवर्स यहाँ पे देखने को मिलती है। इसकी largest population, single lagoon population largest की आपको कहाँ देखने मिलती है? चिल्का लेक में देखने को मिलती है, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा गंगेटिक डॉल्फिन है, नेशनल एक्वेटिक एनिमल है हम लोगों का, और इसके ऊपर जो है रिसेंटली हमने एक एशिया की फर्स्ट डॉल्फिन ऑब्जर्वेटरी यहाँ पे खोली है, विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन सेंचुरी, जो कि बिहार में है, यहाँ पे हम लोगों ने खोली है, ठीक है जी, तो इंपॉर्टेंट है आपका। अगेन इंडस रिवर डॉल्फिन है, ये आपको कहाँ पे मिलता है? इंडस उसकी ट्रिब्यूटरी में देखने को मिलता है। मोस्टली इसकी पॉपुलेशन इंडस पाकिस्तान में देखने को मिलती है, बट कुछ ब्रीडिंग पॉपुलेशन ब्यास में भी देखने को मिलती है, that's why it is important. Great Indian bustard critically endangered, one the heaviest bird जो कि उड़ सकते हैं वो ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, और एक मैदानी इलाकों में देखने में मिलते हैं, स्पेशली आपका एरिड सेमी एरिड रीजन्स में, जैसे कि आपका राजस्थान हो गया, राजस्थान वाला रीजन, गुजरात वाला रीजन, मध्य प्रदेश, देन नीचे आंध्र प्रदेश, यहाँ पे आपको देखने मिलते हैं। एंड क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, ठीक है, और इसके ऊपर काफ़ी सारे प्रोग्राम चल रहे हैं इसकी कंजर्वेशन के ऊपर। Integrated part of integrated development of wild life habitat, इस प्रोग्राम के तहत हम लोग इनकी पॉपुलेशन की रिकवरी करने की भी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है। Humpback mahseer, this is critically endangered fresh water species जो कि कावेरी में देखने मिलती है, फिश की स्पीशी जो कावेरी में देखने मिलती है, इसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा ड्विंडल करी है और that's why it was in news, ठीक है जी। घड़ियाल, घड़ियाल जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, कहाँ पे देखने मिलता है? गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज में देखने को मिलता है, बट इसकी सबसे इंपॉर्टेंट पॉपुलेशन, ब्रीडिंग पॉपुलेशन जो आपको कहाँ देखने मिलती है? चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में देखने को मिलती है, ठीक है। उसके अलावा लाइक हमारे लॉयन है, ये भी न्यूज़ में चल रहा था, एशियाटिक लॉयन ये भी न्यूज़ में चल रहा था। सो ओनली वायबल पॉपुलेशन इसकी कहाँ पे मिलती है? This is Gir national park और वहीं पे मिल रहे हैं। रिसेंटली इनको रीलोकेट करने की बात करी थी मध्य प्रदेश में, रणथंभौर में हम लोग रीलोकेट करने की बात करें, सरिस्का में री, री इंट्रोड्यूस करने की बात कर रहे थे, बट उसके ऊपर ज़्यादा कुछ काम चला नहीं है, ठीक है जी। टोटली अभी हमने रिसेंटली क्या किया था, लॉयन सेंसस किया था 2021 का, जिसमें छः सौ चौहत्तर लॉयन जो है इतनी पॉपुलेशन निकल के आई है। So this was in news, that's why थोड़ा बहुत इसके ऊपर देख के चले जाना। इसके अलावा वल्चर्स हमारे पास जो है इन टोटल नौ वल्चर की जो है वैरायटीज आपको देखने को मिलती हैं और उनमें से मोस्टली जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। क्यों? Because of the diclofenac issue. Issue सारा मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, आपको पता होना चाहिए डाइक्लोफिनाक का इशू क्या है। So basically this is an anti inflammatory veterinary drug जो हम लोग देते थे और जिसके कारण क्या होता था, इन बर्ड्स की किडनीज फेल हुई हैं, ठीक है ना। So again most of most of जो आपकी वल्चर्स हैं India में वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, specially white rumped vulture, white backed vulture, Rueppell's vulture, Indian vulture and slender bill vulture, ठीक है। इसके तहत हम लोगों ने रिसेंटली वल्चर एक्शन प्लान 2025 चलाया है, 2020 2025 रिसेंटली चलाया, तो ये न्यूज़ में चल रहा था 2021 में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये न्यूज़ में चल रहा था, ठीक है जी। इसके तहत हम लोग बहुत सारे काम करने वाले हैं, काम मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं बाय द वे, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हम लोग वल्चर रेस्क्यू सेंटर्स बनाएंगे, ठीक है जी। सो नियर बाय कौन सा है हमारा, पिंजौर में, पिंजौर हब का हरियाणा वल्चर रेस्क्यू सेंटर बन रहा है, भोपाल, गुवाहाटी, हैदराबाद, यहाँ पे हम लोग जो है बना रहे हैं। ओके, दिस वाज इंपॉर्टेंट। इसके अलावा छोटी मोटी स्पीशी जो कि न्यूज़ में चल रही थी, जैसे कि सैलाजार था, again this is like snake species which was in news Arunachal Pradesh में। देन नमधापेनेसिस, ठीक है, नम, नाम से पता चल रहा है, this is a fresh water crab species जो कि नमधापा टाइगर रिजर्व में अभी हमने डिस्कवर करी है, ठीक है जी। Then Spelia zebra, this is a butterfly actually. Then Brahma Kamal flower Uttarakhand में देखने को मिलता है, अगेन यही this the only flower जो कि सनसेट के टाइम पे ब्लूम करता है और एक ही साल में uh, साल में एक ही बारी ब्लूम करता है, तो this was also news. Golden bird wing, again this is the India's largest butterfly, Uttarakhand में मिलती है आपको, ठीक है जी। टेट्रास्टेमे फ्रे, ये जो है it's like marine invertebrate की स्पीसी है, कोस्ट ऑफ तमिलनाडु, यहाँ पे अभी हमने डिस्कवर करी है। देन ग्लोबंडर सोनी, ये बेसिकली क्या है, it's a endangered plant species जो हमने रीडिस्कवर करी है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है आईयूसीएन कैटेगरी में और तीस्ता रिवर के आसपास में मिलती है आपको। सो आगे काजी 106F news में चल रहा था, is the only Considered as the only golden tiger which is found in India. कहाँ पे मिल रहा है? काजीरंगा नेशनल पार्क में मिलता है आपको। देन, uh, शिजोथोरैक्स है, this is again a new species, fish species जो कि अरुणाचल प्रदेश में हमने डिस्कवर करी है। देन इज नॉक्टिलिका सिंटिलेंस, ये बेसिकली क्या है, it's a, it's a diclofenac basic, uh, uh, dinoflagellate, sorry, I am sorry. Uh, so it is basically like, um, uh, it's just a form of, it's, it's a kind of a like diatom creature जो कि लाइक क्या करता है, बायो ल्यूमिनेसेंस क्रिएट करता है। दैट मीन्स ये रात को जो है ग्लो करता है। एंड, uh, ये, uh, it is found in the marine areas only, marine, um, आपको ओशंस के अंदर देखने में मिलता है। तो कहाँ पे मिला था? महाराष्ट्र, कर्नाटका में मिला था। Amur falcon very very important, तो फैल्कन फैमिली से है, साइबेरिया आसपास में ब्रीड करता है और India में मतलब ट्रॉपिकल एरियाज में जाता है, तो India और चाइना जैसी जगहों में ये अपना जो है स्टॉप ओवर रखता है। सो पांगटी विलेज है नागालैंड में, it's considered as world Amur capital, और रिसेंटली न्यूज़ में भी चल रहा था Amur falcon because of the preservation issues. यहाँ पे जो है हम लोग एक मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट लगाने लगे हैं अरुणाचल प्रदेश में, और उसके करके इसका, uh, इसके ऊपर जो इन्वायरमेंटलिस्ट हैं वो कुछ इशू कर रहे थे, ठीक है जी। मलायन जायंट स्क्विरल है, अगेन इंडेंजर्ड कैटेगरी में आता है, फॉरेस्ट हेल्थ इंडिकेटर्स भी बोलते हैं इनको हम लोग, और ये नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में आपको एवरग्रीन एरियाज में देखने को मिलता है, ठीक है जी। हिल्सा फिश है, हिल्सा फिश जो है it is found in the Madhya Pradesh वाले रीजन में आपको ये नर्मदा रिवर के ऊपर देखने को मिलता है। और अभी हमने रिसेंटली यहाँ पे जो भदभुत प्रोजेक्ट लगा रहे हैं उसके करके यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे इसकी माइग्रेशन और इसका ब्रीडिंग जो साइकिल है वो डिस्टर्ब हो रहा है, तो ये करके न्यूज़ में चल रही थी, ठीक है। कुछ नेशनल पार्क्स और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि न्यूज़ में चल रहे थे, सारे नहीं, ऊपर ऊपर से बताता हूँ फटाफट से। नंदा देवी नेशनल पार्क न्यूज़ में चल रहा था, तो इसको आप थोड़ा सा देख लेना, ओके। देन इसके अलावा एराविकुलम नेशनल पार्क केरला में ये न्यूज़ में चल रहा था, क्योंकि यहाँ पे नील कुरिंजी स्पेशल फ्लावर्स मिलते हैं जो कि बारह साल में एक ही बारी ब्लूम करते हैं, तो वो ब्लूम करे हुए थे, ठीक है। Gorumara national park, this is in West Bengal. And India का फर्स्ट लिकिंग पार्क है, ये हम लोगों ने उत्तराखंड में स्टार्ट किया है। देहांग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है आसाम की, वो न्यूज़ में चल रही थी बिकॉज उसको आसाम गवर्नमेंट नेशनल पार्क बनाने की स्कीम में, तो it is also called as the Amazon of the east, very very important. तो देख लेना थोड़ा सा, बार्किंग डियर मिलता है यहाँ पे, कैप्ड लंगूर मिलता है, होलिक गिबन्स यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। देन, uh, इसके अलावा जो है पन्ना टाइगर रिजर्व, जैसे मैंने आपको बताया मध्य प्रदेश में, this is now new entry to our world network of biosphere reserves under man and biosphere programme, ठीक है जी। सो इन टोटल अब हमारे पास बारह जो है, हमारे अठारह में से बारह जो है वो world network of biosphere reserve में हम लोगों ने एंट्री दे दी है। तो दिस पन्ना टाइगर रिजर्व जो है विंध्यास में सिचुएटेड है, नाइनटीन एटी वन में हमने बनाया था, टू थाउजेंड ट्वेल्व में हमने इसे बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर किया था, ठीक है। केन रिवर जो है इसकी इससे फ्लो करती है, बहुत इंपॉर्टेंट एनिमल जैसे कि यहाँ पे लेपर्ड, नीलगाय, चिंकारा, ये सारे जो है जानवर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, ठीक है।
सो नंदनकानन जूलॉजिकल पार्क जो है ये न्यूज़ में चल रहा था आगे। अगेन इट इज़ फॉर जो आपका मेलानिस्टिक टाइगर, जिसे हम वाइट टाइगर ही बोलते हैं, यहाँ पे दिस इज़ दी मतलब बेसिकली फर्स्ट जू है जो कि इन मेलानिस्टिक टाइगर्स को ब्रीड कर रहा है, ठीक है जी। सो ये एक न्यूज़ में चल रहा था। इसके अलावा जैसे कि असम में डिब्रू सैखोवा, ये कुछ न्यूज़ में दिए हुए मैंने, तो ये पीडीएफ में आपको दे दूंगा, सारी मैं बॉल बाय बॉल नहीं बताने वाला। तो ये कुछ Protected एरियाज न्यूज़ में चल रहे थे, इनको देख के जाना। पबीतोरा जिसे मैंने आपको बताया मिनी काजीरंगा भी बोलते हैं। Dibru Saikhowa again largest salix swamp forest मिलता है यहाँ पे आपको, important bird in biodiversity area आपका। Kaziranga national park world heritage site है। एंड इसके अलावा जो है रिवर जैसे ब्रह्मपुत्रा दिफ्लू, मोरा दिफ्लू एंड मोरा धनसीर यहाँ से निकलती है, ठीक है। इसके अलावा जो ही this is also known for Indian rhinoceros. Pakke tiger reserve है आपका अरुणाचल प्रदेश में, again known for your tigers only and elephants, ये आपको देखने मिलते हैं। बांदीपुर नेशनल पार्क है आपका, ठीक है। देन उसके बाद नागरहोल है केरला में, पेरियार नेशनल पार्क है, it was also in news. Tadoba Andhari tiger reserve है महाराष्ट्र में, this was in news. Ranthambore है, मुडुमलाई है उत्तराखंड में, Gangotri national park was in news, ठीक है। एंड हिमाचल में one of the important wild life sanctuary which was in news Pong Pong dam lake wild life sanctuary जो है ये न्यूज़ में चल रही थी। क्यों? बिकॉज बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड यहाँ पे अभी अराइव करी थी, लाइक फरवरी आसपास में जो है अराइव करी थी, and that is why it was in news, ठीक है। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है, 1975 में हमने जो है ये पोंग डैम बनाया था, आर्टिफिशियल डैम है, आर्टिफिशियल लेक बनी थी because of the Pong dam, Beas river के ऊपर बना है, महाराणा प्रताप सागर भी बोलते हैं इसको। 1983 में जो है it was declared as wild life sanctuary. 1994 में इसे वेटलैंड ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का खिताब दिया गया। रामसर साइट जो है इसे 2002 में बनाया गया था, ठीक है जी। अराउंड 200 से ज़्यादा जो है माइग्रेटरी स्पीशीज यहाँ पे आपको देखने में मिलती है। रिवर जो है सबसे इंपॉर्टेंट रिवर यहाँ पे ब्यास रिवर आती है। इसके अलावा छोटी छोटी पेरेनियल ट्रिब्यूटरीज हैं वो भी यहाँ पे पानी जो है इसको कंट्रीब्यूट करती हैं, और 22 कुछ स्पीशीज की स्पीशीज जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं, ठीक है कि नहीं। इसके अलावा कुछ रामसर साइट्स जो है, रामसर साइट्स भी न्यूज़ में चल रही थी। चार रामसर साइट्स हमने रिसेंटली ऐड करी हैं। कौन कौन सी चार रामसर साइट्स हैं आपकी? भिंड भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, दिस इज हरियाणा की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है जी। और वेटलैंड है, ये हमने रामसर इंटरनेशनल कन्वेंशन में ऐड करी है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क है, ये भी हरियाणा से, अराउंड अगेन बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड स्पीशीज यहाँ पे आती है, तो ये हमने ऐड करी है। Thol lake wild life sanctuary Gujarat में ये ऐड करी है। वधवाना वेटलैंड है गुजरात का, ये हमने ऐड किया है। Both of them are Central Asian flyway, means बहुत सारी बर्ड्स यहाँ पे सेंट्रल एशिया की बर्ड्स हैं वो यहाँ आके रुकती हैं, ठीक है जी। सो अगेन इसके साथ रामसर साइट्स इंडिया में कितनी हो गई हैं? 46 हो गई हैं। ओके, रिसेंटली सुखना लेक भी जो है हम लोगों ने वेटलैंड वेटलैंड जो है डिक्लेयर किया है इसको under the wetland conservation and management rules, ठीक है। So this was also a manmade lake, 1958 में बनी थी ये, एंड uh, इससे पहले इसको हम लिविंग एंटिटी का टैग भी दे चुके हैं, ठीक है। सो वेटलैंड्स काफ़ी न्यूज़ में चल रहे थे, तो वेटलैंड्स के ऊपर कौन कौन सी एक्टिविटीज़ अलाउ होती है, कौन सी प्रोहिबिटेड होती है, एक बार ही देख जाना कि ये ये चीज़ें जो है यहाँ पे प्रोहिबिटेड होती हैं, ठीक है जी। सो गाइज This was as far as biodiversity is concerned. So काफ़ी कुछ किया, बहुत कुछ I guess I know रह भी गया होगा क्योंकि बहुत कुछ था कवर करने को, बट मैंने I try to cover as much as possible. So that is it for this particular session. I will I'll take one more session on biodiversity and then we'll be ending up with this, and उसके बाद we will be moving to other subjects also. ठीक है guys, so thank you very much. I hope this is making uh, uh, this is making a big difference to you people. If it, it does, definitely comment लिख के बताओ, and uh, yeah, that's it. Thank you very much and all the very best. Bye bye.